Good evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader. Videos अगर आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और बाकी लोगों को हमारे साथ जोड़िए। पहले आई, हम एक बार रिव्यू कर लेते हैं कि मार्केट में हमने बोला क्या था और मार्केट में हुआ क्या है। क्या मार्केट में हम इतना बड़ा फॉल प्रेडिक्ट कर रहे थे, लाइक 500 फॉल, 500 पॉइंट का fall in single day in Nifty? Probably not, but मैंने मजाक मजाक में एक चीज बोली थी कि अगर ये जो ट्रेंड लाइन हमने चैनल बनाया था, मैंने बोला था बाई चांस अगर ये ट्रेंड लाइन कट होता है तो हमको सेल लेना है। मॉर्निंग में हमारे पास जो सेल की timing थी वो 10:30 तक थी यहाँ तक, और जो हमारी एक support, this is support 1 and this is support 2। आज मार्केट, मार्केट तो has gone really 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 bad. इसने सपोर्ट 2 भी तोड़ा है, ट्रेंड लाइन भी टच किया है। मैं ट्रेंड लाइन में आता हूँ, बट यहाँ से यहाँ तक की जो सेल हमारी थी, ये सेल हमको कैप्चर करना था जो हमने किया है। bank nifty में तो ट्रेड नहीं किया, bank nifty में किया है। 17,740 टू 17,540 के आसपास। तो 200 पॉइंट का सेल NIFTY में is not joke, right? Could have easily, easily actually captured these 200 points. Market actually 300 points another नीचे गया. So like a brutal, brutal sell. This was, we didn't expect. What is the reason we just got saved in, uh, uh, in basically not buy? क्या ये लेवल पे बाइंग था? मैंने बोला था हाँ ये लेवल पे अगर मार्केट आएगा तो एक बाइंग कर सकते हो आप. But generally people know I, I generally don't do over trading immediately. That means one position is cut, then the second position is generally I don't start, right? I have seen in the past in the videos also. If I take the sell, I do not take the buy immediately, even if I miss it, then try to take sell again, right? I think that is the only discipline which saved us today. Otherwise, our bank account would have been actually bankrupted ideally, right? So anyway, किन लोगों ने यहाँ पे बाइंग किया I don't know. 10:30 को तो मैंने trading बंद करके क्लोज कर दिया था। The moment market started coming down this level. Same with bank Nifty. अगर आप देखोगे ये लेवल पे हमारी एक बाइंग थी और मेरा एक व्यू था कि मार्केट शायद आज इसके नीचे ना जाए, क्योंकि 10:30 टू 12:30 हमारी एक बाइंग थी और 12:30 के बाद हमारा मार्केट डाउन साइड में था, राइट? मतलब बड़ा डाउन साइड में नहीं था बट डाउन साइड में था। तो दैट मीन्स 12:30 टू 3:30 हम लोग रेंज बाउंड एक्सपेक्ट कर रहे थे। मोटा मोटा अगर आप देखोगे तो ये अराउंड 12:30 यहाँ पे आती है, या सो 12:30 टू 3:30 अगर आप देखोगे bank nifty रेंज बाउंड ही है, NIFTY भी वही है, जबकि फॉल्स आपके बड़े बड़े हुए। नाउ bank nifty में भी अगर देखोगे जो trading हमारी bank nifty में थी ये वो ये थी इस कैंडल पे, इस कैंडल पे हमने ट्रेड लिया था 17,900 to up to this black level 17,450। Okay, so this is around 450 point का सेल, जिसमें हमने ऑप्शन में 300 पॉइंट के आसपास ऑप्शन पॉइंट मिले थे। Then we did not start the initiation of trading from here <clears throat> and then we did not trade at all because we were looking for buying. ये बाइंग हम लोग एक कर सकते हैं जब ये रेजिस्टेंस 2 के अंदर आ रहा था under this candle, but anyway ये डे एंड पे आया तो हमने कुछ बाय किया नहीं एक्चुअली।
right? So this was our trading. The only reason we got saved is because of discipline. Because Nifty and Bank Nifty दोनों अगर आप देखोगे, दोनों both the indexes at the same time around 1050 और 11 के आसपास अगर आप देखोगे ये लेवल, इन्होंने अपना सपोर्ट टच कर दिया था। तो एक बाई हमारा बनता था, अटेम्प्ट कर सकते थे जिन्होंने सेल नहीं लिया होगा, बट अगर किसी ने लिया होगा तो शायद उनको लॉस हुआ होगा, right? But anyway now the view is मोटा मोटा देखो, एक बार थोड़ा फास्ट करने की कोशिश करेंगे। वन डे चार्ट में अगर मैं bank nifty की जाऊं तो bank nifty आइडियली अपने डिमांड जोन पे खड़ा है अभी, ओके, डिमांड जोन पे खड़ा है which is around this level, okay, right, thirty six thousand five six hundred के आसपास। और मैंने यही लेवल दिया था लोगों को ग्रुप में कि 36,600 के आसपास अगर मार्केट आता है तो हम एक बाई, मैं एक बाई इनिशिएट कर सकता हूँ। ये 650 से बाइंग दिया है अगर आप देखोगे, और इसने ऑलमोस्ट 500 पॉइंट्स की बाइंग दी है intraday. The fall has been around 1600 point, but buying भी इसने 600 पॉइंट्स का दिया है। इतना वोलेटिलिटी लोग कैसे ट्रेड करेंगे I don't know, but this level was a buying level, 36,600 मेरा लेवल था, ये 650 से मार्केट ऊपर गया है, ठीक है। नाउ ये प्रीवियस मंथ की लो है, तो इसने मंथली रिटेस्ट तो कर लिया है आइडियली लेवल के हिसाब से देखोगे। नाउ अगर प्राइस एक्शन को हम देखेंगे मोटा मोटा, राइट, एक हमारा ये सपोर्ट वन था, ये सपोर्ट टू था, दोनों एक दिन में बेसिकली आइडियली ब्रीच हुए हैं और ये सपोर्ट टू को ब्रीच करके अंदर आया है without sustaining more than 15 minutes. क्या ये सिनारियो हमारे साथ ऊपर साइड पहले हुआ है? ये आर टू में हमारे साथ दो बार ये सिनारियो ऊपर हुआ है। And whenever this scenario happens, okay, in the morning if market doesn't gap down below R2, okay, and it sustains the level for 1 hour, there is very very high chance that we will see a, rec- a recovery. Okay, how much the recovery would be, that I don't know. However, I will tell you the target, but we would see a green candle probably on Tuesday. So Tuesday को देखो, Tuesday हमारा वैसे भी ASTRO timing है, <clears throat> जो timing हमारी है वो है 9:15 टू 10:15 और 10:20 के आसपास जो है वो पॉजिटिव है। 10:20 टू 10:45, 10:50 जो है यहाँ पे we can see a good red candle, guarantee नहीं है but we can see good good red candle, and after this market is positive. Okay, और ये वीकली वीडियो में मैंने बोला था कि बेसिकली आपको जो व्यू होगा timing का, मंडे मंडे हम लोग क्लियरली पॉजिटिव साइड नहीं थे। If you have taken the screenshot, right, मैंने बोला था Monday there is only one two hours of time when we are going to see buying, rest everything is sell in nature, correct? हाँ, we are not expecting that it is 1600 point fall in bank nifty, okay? ठीक है, तो TUESDAY हमारी जो ASTRO की timing है वो पॉजिटिव ही है, तो मैं बाय साइड ही रहूँगा। खाली एक क्वेश्चन मैं आपको NIFTY में दूँगा, उसको याद रखना है आपको। अदरवाइज दिस timing के साथ आप बाय कर सकते हो। 10:12 to 10:45, half an hour to 40 minutes का जो टाइम पीरियड है वहाँ पे रेड कैंडल मिल सकता है। It might be possible that the red candle might be very very big, okay? तो that means after 11 o'clock हम बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं till the entire day, okay? That is what. Now the question is, जो हमने वीकली वीडियो में भी बोला था, bank nifty has fallen almost 5000 points, okay? Today it is almost 1600 to 1700, 1700, 1600 point fall easily in Bank Nifty single candle, okay? Now whenever Bank Nifty makes a 2000 point candle, okay, if it has to fall, it has to fall in a follow through, okay? It has to fall in a follow through. That means it has to gap down at least below the closing level. So that means Bank Nifty 37,000 के नीचे गैप डाउन होना चाहिए, तब जाके आपकी सेलिंग आएगी, अदरवाइज आपकी सेलिंग बड़ा वाला नहीं आ सकता है। और ये सेलिंग भी जो आएगी ना, market basically go ahead and recover again, okay? So अगर मंडे trading कैसे करना है आपने को, मंडे 37,000 के नीचे अगर मार्केट गैप डाउन कर लेता है, let market fall by minusing the ASTRO timing, खाली प्राइस एक्शन का बता रहा हूँ। अगर मार्केट फॉल रहा है, फॉल हो रहा है, let market fall, your buying would be around 36,240 के आसपास, ओके? यहाँ आए ना I don't know, but आ जाता है तो 36,240, क्योंकि यहाँ पे आर थ्री है, R three breaching is really really difficult. So 36,250 और 36,100, 150 पॉइंट का जोन है, यहाँ से बाय कर सकते हो। आई प्रीफर कि ये सिनारियो कल ना आए, ओके? आई प्रीफर कि कल ये सिनारियो ना आए। The second chances of it is आपको अगर डबल बॉटम से बाइंग मिल जाती है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे ही हमारा डिमांड जोन है 36,600 के आसपास, ये मेरा एक ब्लैक लेवल है 36,700 के आसपास। तो 36,700 ये डबल बॉटम में अगर आपको बाइंग मिल जाती है तो भी आप बाइंग इनिशिएट कर सकते हो। अगर ये 11 बजे के आसपास मिलता है तो बहुत बढ़िया बात है, अदरवाइज 11 बजे आपको इस लेवल के ऊपर ही बाइंग मिलेगी मोस्टली, ओके? ठीक है। Now coming to ideally the chart patterns, okay? अगर आप देखोगे यहाँ पे आपको एक हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न दिख रहा होगा, अगर मैं मोटा मोटा बना दूँ, राइट, जो अभी रेडी हो रहा है और ये ऊपर जाएगा, सॉरी ये दूसरा बन रहा है, internet is a little bit slow guys, so just bear with me a little bit, the trading view is actually slow. Yeah, so if I look at the head and shoulders pattern.
चलो bank nifty क्रॉस भी हो जाएगा, let's say we are saying bank Nifty will cross, okay, then in that case if we take this, so let it form the head shoulders, no right shoulder at least, and then if it has to fall, let it fall, okay. So that would be my view कि यहाँ पे अगर हेड एंड शोल्डर मार्केट को बनाना है, let the right shoulder be formed, okay. And right shoulder form करने के लिए हमारे पास दो टारगेट है, या तो ये टारगेट है 38,344, ओके, और मार्केट को go a little bit up here, but हमारी टारगेट लेट से 38,344 के आसपास हम लेते हैं, which is basically our magnetic level, okay. This is our magnetic level. मैंने क्या बोला था वीकली वीडियो में, ये जितना नीचे जाएगा, like support 1, support 2, support 3, जितना नीचे जाएगा वो उतना फास्ट रिकवर करने की भी पॉसिबिलिटीज है। और हमने बहुत बार देखा है generally in a weekly resistances kind of stuff R three is generally not breached, okay. That means ये लेवल पे तो आपकी ब्लाइंड बाइंग होगी होगी, बट आई रियली डाउट कि यहाँ पे बाइंग आएगी, मतलब यहाँ तक मार्केट आएगा, ठीक है। timing हमारी जो ASTRO की बता रही है वो कल पूरे FULL DAY पॉजिटिव बता रही है, except half an hour to 45 minutes का जो डाउन साइड है, that down side we need to basically take care of, okay. Now let us see यहाँ पे लेवल अगर मैं आपको बताऊं तो ट्रेड कैसे करना है। जैसे मैंने आपको बताया ऑलरेडी 37,000 के नीचे अगर मार्केट ट्रेड करता है, okay, if market going below 37,000 then you would wait for a buying. The buying would be at two levels. ये बीच में बाय नहीं करना है आपको, okay. Either the buying will come from the double bottom which is 36,680 के आसपास है, और the buying will happen around 36,200 के आसपास, ये लेवल पे, ओके। ये दोनों लेवल पे बाइंग करना है। अगर मार्केट इसके नीचे सस्टेन कर रहा है, आपको दिख रहा है रेड कैंडल बन रहा है, फिर बाय मत करो, यहाँ तक वेट करो, ओके। बट आई प्रीफर कि ये सिनारियो ना आए, ओके। मार्केट गैप डाउन अगर कर भी लेता है कल, आपको ये लेवल के आसपास से अगर मार्केट बाइंग दे भी देता है मॉर्निंग में, तो मार्केट से बाइंग ले लो। एक सिनारियो क्या होगा जो trading का, market for example gap down कर भी लेता है तो market will go up, it will give you a sell, वो हाफ एन आवर का sell, and then it should go up again, okay. So this would be our trading ideally tomorrow, okay. The maximum target, ideally we should keep the target around 37,600 max to max. This is our magnetic level, of course. Sorry, this is the magnetic level. So 36,700 का 600 का टारगेट आपका मैक्सिमम होना चाहिए, रेस्ट इज बोनस. ऊपर कितना भी हो जा सकता है, we don't know, okay, clear. ये गैप डाउन सिनारियो में हो गया। गैप अप सिनारियो में अगर मार्केट इसके ऊपर गैप अप कर जाता है, फॉर एग्जांपल लेट्स से इसके ऊपर गैप अप कर जाता है, 37,128 है, 37,450 के ऊपर गैप अप कर जाता है, तो you become very very sure कि every dip is a buy almost, okay. तो ये जो स्विंग हाई और गैप जब फिल करेगा ना, यहाँ से आप बाइंग कर सकते हो दोबारा, ठीक है। मार्केट अगर गैप अप हो गया तो ये वेरी श्योर कि मार्केट पॉजिटिव साइड ही जाएगा, बड़ा फॉल नहीं होगा। बड़ा फॉल, बड़ा फॉल जो होगा वो गैप डाउन में पॉसिबल है ओनली, ओके, राइट।
एंड uh, मेरा जो व्यू है, जो हमारा व्यू था कि TUESDAY हमारा मार्केट पॉजिटिव uh, रहेगा, वेडनेसडे मार्केट रेंज बाउंड रहेगा, थर्सडे भी हमारा रेंज बाउंड है। There are various pointers where market would basically go at positive and negative both. So weekly target तो हम इसके ऊपर ज्यादा देख ही नहीं सकते आइडियली, ओके, ठीक है। बट हमारा जो व्यू है वेडनेसडे भी अगर जो रेंज बाउंड सिनारियो है, this is towards positiveness. Thursday भी जो रेंज बाउंड सिनारियो है that is towards positiveness, and Friday जो मॉर्निंग का हाफ है वो पॉजिटिव है। सेकेंड हाफ में बेसिकली हमारी आइडियली, सॉरी मॉर्निंग का हाफ सेल है और सेकेंड हाफ में हमारी बाइंग है आइडियली, ठीक है। सो अगर आप सबको मिला दोगे ना, मुझे नहीं लगता कि bank nifty can go above this level immediately. और ऐसे भी ये TRENDLINE का रेजिस्ट, चैनल रेजिस्टेंस, TRENDLINE का रेजिस्टेंस आएगा, तो ये हमारी टारगेट होनी चाहिए। कल का डे इंपॉर्टेंट है। कल का डे में we would wait for positive sign of course. अगर कल का डे हमारा सही निकल जाता है then we will go for a positive. Lot of people might be telling you probably cross numbers below this, but I really doubt कि market will crash from this levels. Okay, the reason I have told you कि bank NIFTY जो है वो ऑलमोस्ट आर टू को क्रॉस करके ऊपर जा चुका है। This is a very good sign of strength. Okay, ये पहले भी हमारे साथ हो चुका है पैटर्न में। Second thing is that it is, if it goes positive towards this level at least, we will see a head and shoulder pattern forming. Okay, so the head and shoulders pattern should form. That is what my second view is. Okay, now Nifty में आ जाते हैं। NIFTY में अगर मैं आऊं, मैंने ग्रुप में एक, आप लोगों को एक TRENDLINE ड्रॉ करके दिया था, which is from last one year का TRENDLINE। अगर आप देखोगे this one weekly TRENDLINE, if you see this, ये TRENDLINE में NIFTY हमेशा सपोर्ट लेके बुल रन को कंटिन्यू किया है। यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे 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 लिया है। ओके, तो NIFTY has taken, always taken support on this TRENDLINE on a weekly basis, और ये एग्जैक्टली 240 पे था। अगर आप देखोगे this weekly candle, previous week candle and this week candle, this week candle is bigger than previous candle, and this week candle target is given in just one day. Okay, so I really doubt कि market will go down, but as I said NIFTY में मैं एक आपको कॉशन दूंगा और वो कॉशन के साथ ही आपको प्ले करना है। NIFTY बाई चांस अगर इस लेवल के नीचे सस्टेन कर जाता है 17,270, सॉरी टू या 270 लेवल है, ये नीचे वाला जो दिस वन 17,211 का लेवल जो है, इसके नीचे अगर मार्केट सस्टेन कर जाता है या ये TRENDLINE के नीचे डेली क्लोजिंग कर देता है, लेट्स से TUESDAY भी इसके नीचे डेली क्लोजिंग कर देता है, तो market will probably for next one और two months may not go upper side, it will just do a down side like this behaviour you are seeing. ये चैनल आपका इस तरह से दोबारा यहाँ पे बनेगा, जो ऑलरेडी फॉर्म होना चालू हो गया आधा आधा घंटा, ठीक है, आधा आधा बनना चालू हो गया। तो अगर आप देखोगे तो क्रूशियल लेवल ये TRENDLINE का सपोर्ट है, ओके, विच इज अराउंड 17,240 के आसपास है। अगर मैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम में जाऊं आपको दिखेगा ये ठीक है, ये वाला जो है ये TRENDLINE जो एग्जैक्टली अगर आप देखोगे आज उसी TRENDLINE से सपोर्ट लेके मार्केट गया है। कल हमारी जो बाइंग होगी वो 17,271, ये भी डबल बॉटम भी है NIFTY एंड BANKNIFTY। और आप लोग को अगर याद होगा मैंने बोला था कि ये this week NIFTY and BANKNIFTY में run in sync. Okay, सो 17,270 यही, यही परफेक्ट लेवल और नहीं। आपको क्या, आपको एक बाइंग अटेम्प्ट करनी है 17,270 के आसपास। ऑफ कोर्स एक बाइंग आप अटेम्प्ट कर सकते हो 17,270 के आसपास, बट अगर एक 5 मिनट का कैंडल भी रेड, रेड बन जाता है, this kind of candle if it becomes red then exit from your buying position. ज्यादा बड़ा लॉस नहीं लेना है, मार्केट में लॉस लेके आपको निकल जाना है, ठीक है। देन आपकी जो बाइंग आएगी ना आइडियली वो आएगी 17,130 के आसपास, मोटा मोटा ले लो 17,100 के आसपास आपकी बाइंग आएँगी। And we are talking about a 300 point fall again. Okay, and this scenario would happen only if market gaps down below this level 17,365. इसके नीचे अगर मार्केट गैप डाउन करता है then only we might see this scenario, otherwise not. Okay, as long as, so मोटा मोटा व्यू वही है, as long as market is sustaining this level और this TRENDLINE level, okay, 17,270, 17,300, ये bottom, if it is sustaining that bottom, you have a chance of go for buying if you get it. I don't know whether you will get it or not, but if you get it, you can get go for a buy. Your stop loss would be this only. Okay, market should ideally reverse. Here also, if you look at scenario, resistance 2 is breached and it is back, uh, above the resistance again, did not sustain for 10-15 minutes. In that case, what happens generally, market generally might gap up. Okay, market might gap up and might gap up and continue the trend on the positive side. Okay, तो ये सिनेरियो भी पॉसिबल है जिसमें आपको ये लेवल तक वेट करने की जरूरत नहीं है। मार्केट अगर specially gaps up above this swing low, that means 17,500 के ऊपर गैप अप करता है और ये लेवल आपका सस्टेन हो जाता है फॉर 1 आवर के आसपास। Okay, tomorrow we might probably see the recovery up to this 17,700 के आसपास रिकवरी देख सकते हैं, which is a 200 point buy. Okay, and here in Nifty the magnetic level is this 17,900 and this is the trend line resistance. So ये रेजिस्टेंस को टच करने के लिए वेडनेसडे थर्सडे तक अपने पास टाइम है। सो 17,900 के आसपास मार्केट आ जाना चाहिए अगर ये TUESDAY को इस तरह का सिनेरियो बना देता है मार्केट, ठीक है, NIFTY में। अदरवाइज नहीं आएगा। अदरवाइज मार्केट अगर नीचे से जा रहा है तो it would be difficult, but market अगर ये लेवल से ऊपर जा रहा है 17,900 हम लोग इजीली देख सकते हैं। दैट मीन्स अनदर 500 पॉइंट की बाइंग Okay, from this level, from today's closing, we can get easily. Okay, it might be volatile, but my view is very very simple. Trend line में ऑलरेडी सपोर्ट ले लिया है, वीकली TRENDLINE SUPPORT है। So this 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 is a very good sign. Okay, और NIFTY अगर हम देखेंगे, the amount of fall that NIFTY has happened probably uh, in from top, if you look at 18,600 से NIFTY has fallen up to 17,300. It is 1300 point fall, which is really really huge. Okay, which is really really huge. एक चीज खाली आप जो देख सकते हो, एक मंथली वाला चार्ट आप ले लो, और मंथली वाला चार्ट में you can see one thing that we are seeing here. इस मंथली का जो ब्रेकआउट लेवल है वो बेसिकली आइडियली अभी तक टेस्टेड नहीं हुआ है। That means it is 16,000, वो हम बाद में बात करेंगे। Can NIFTY come down to 16,000? It might be possible provided that the trend line is broken. जो मैं बोला था कि एक चैनल यहाँ पे डाउन साइड में आपके बनने की पॉसिबिलिटीज है, but that I don't think ideally would start happening this week. It may start happening from next week onwards, but I don't think that will happen basically this week. Okay, so NIFTY में भी अगर आप देखोगे, NIFTY में एक चीज है कि इसका हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न जो है वो बन के रेडी हो गया है। If you look at this, so the head and shoulders pattern is ideally already made, right? थोड़ा टेढ़ा है, but you can still ideally consider it as, yeah, right? And the neckline is broken. Okay, the neckline is broken. Neckline जब ब्रोकन है, एक हमारी व्यू क्या रहती है हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न में, देखो इसने इतना बड़ा जो टारगेट दिया है आज after the break of the neckline, कम से कम इसको नेकलाइन रीटेस्ट करके फिर फॉल होना चाहिए आइडियली, अगर होगा तो। Okay, so at least neckline तक की टारगेट तो अपन लेके जा सकते हैं, which is 17,700 all and all those. So मोटा मोटा देखो, मोटा मोटा व्यू तो मेरा वही है कि क्या कल आप पॉजिटिव माइंडसेट बना के जाओ, बायस तो नहीं रहेंगे। पॉजिटिव माइंडसेट आपका कब इग्नोर होगा, जब ये TRENDLINE के नीचे मार्केट सस्टेन करेगा। ओके, ये TRENDLINE ही आपकी सपोर्ट होनी चाहिए। If the trend line is saved with a stop loss, you can go for a buy. Timing हमारा बाई साइड ही है, ओनली 10:15 टू 10:45, आधा घंटे का हमें नेगेटिव साइन दिख रहा है, एंड डे एंड में थोड़ा बहुत झटका आ सकता है, but otherwise the day looks positive. I would go for a buying, क्योंकि मैंने मेरा वीकली लेवल पे भी मैंने ये दिया था, मजाक में बोला था कि शायद 500 पॉइंट मार्केट गिर जाए, और मार्केट ने 500 पॉइंट सच में गिरा दिया। तो 240 के आसपास मेरा लेवल था, ये 270 से ऊपर गया है, ठीक है। 240 शायद ब्रीच नहीं होना चाहिए, वीकली लेवल की बात कर रहा हूँ, डेली में तो मैंने अलग बोला था। और bank NIFTY में मुझे नहीं लगता ये 36,600 का जो लेवल है वो ब्रीच होना चाहिए वीकली लेवल पे। This is also a powerful level. ये जो ब्लैक वाला मैंने बनाया है, this is also a powerful level. Okay, market यहीं से ऊपर चला जाना चाहिए, बट आपको प्राइस एक्शन देख के ही बाय करना है। timing कैसा है, अगर मॉर्निंग में बाय किया तो बाय करो, नहीं तो आप बाय आफ्टर इलेवन ओ क्लॉक करो, so that you can get a good buy. Level is whatever level is, either this और और दिस, बीच में बाय नहीं करना है, ठीक है। Thank you very much, good night, जय भारत।